सोनपुर नाम का एक बड़ा सा गाम हुआ करता था, जहां अधिकतर खेती बाड़ी करने वाले किसान रहा करते थे, वहीं गाम के पास ही घने जंगलों के बीच पीपल के पेड में एक भूत रहा करता था, भूत दिन भर तो गायब रहता, लेकिन रात होते ही वह गाम वालों को खूब परेशान किया करता था, रात होते ही भूत पूरे गाव के चक्कर काटने लगता और कभी किसी के पश्वों को नुकसान पहुचाता तो किसी किसान को इतना डराता कि वह रात भर सो नहीं पाता, भूत के दर से शाम होते ही गाव में सन्नाटा फैल जाता और रात क कोई भी घर से बाहर नहीं निकला करता था एक बार भूत से परेशान गाव के लोगों ने एक बहुत बड़े साधू को गाव में बुलाया और उनसे अपनी समस्या का निदान करने के लिए गुजारिश की गाव वाले साधू को उस पेर के पास ले जाते हैं जहां भूत का व आता अंत में साधू भूत पर कावो पाने की युक्ति निकाल लेता है और सब गाव वालों से कहता है कि ये भूत केवर रात के अंधीरे में निकलता है जिसका अर्थ है कि इसे दिन की रोशनी से डर लगता है और रोशनी के सहारे ही भूत से छुटकारा पाया जा सकता है प्रवेश करता है तो किसान हाथों में मशाल लिये चारों और उजाला कर देते हैं। रोशनी को देखकर भूत दर जाता है और वापस पेड की और भाग जाता है। वहीं, गाव वाले भी उसके पीछे पीछे पेड के पास पहुँच जाते हैं। रोशनी में साधू भूत को पेड से बांध देता है और फिर गाव वाले भूत को उस पेड के साथ ही जला देते हैं। इस तरह से गाव वालों को भूत की समस्या से निजात मिल जाता है। कहानी से सीख समस्या चाहे कैसी भी हो, अगर बुद्धी का प्रयोग किया जाए तो उससे निजात पाया जा सकता है।